Hello friends, मैं अनामिका, मेरे कीचिन में आप सभी का स्वागत है, आज मैं आलो और गोभी की भुजिया बनाने जा रही हैं, इसे बनाना बहुत ही आशान हैं, और बच्चे इसे बहुत ही पसंद करते हैं, इसे आप लांज के लिए या टिविन में कभी भी बना की दे सकती हैं, इस अगर आज की मेरी ये भुजिया की रेश्पी आपको पसंद आए, तो इसे लाइब कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, और कमिट करना मत भूलिए, तो चलिए हम भुजिया बनाना शुरू करते हैं, सबसे पहले हम गैस पे एक कडाही रखेंगे, और गैस को आउन कर लेंगे, कडाही गरम हो चुकी है, इसमें हम एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे, तेल आप कोई भी खाने वाला यहां पे ले सकते हैं, तेल को हम अच्छे से गरम होने देंगे, और उसमें हम थोड़ा सा जीरा और एक सुख्षी मिर्च को तोर की फोरन डालेंगे, इससे भुजिये का टेस्ट बढ़ जाता है, अब हम जीरा और मिर्च को ब्राउन होने देंगे, जीरा और मिर्च ब्राउन हो चुका है, अब हम इसमें प्याज डालेंगे, तो प्याज को हमने छोटे-छोटे साइज में कट कर लिया है, तो एक प्याज हम नहाँ पे डालेंगे, और इसे हम लाइट ब्राउन मिमें कर दोनेंगे, देखिए, देड़ मिनट में हमारा प्याज का कलर हलका ब्राउन हो गया है, यानि कि प्याज सॉफ्ट हो चुका है, अब हम इस इस टेज पे आलू डालेंगे, तो हमने एक बड़ी साइज के आलू को पील करके, और ऐसे छोटे-छोटे पीसिस में काट लिया है, तो इसको हम डाल देंगे, और इसे मिक्स कर लेंगे, हमने केली फ्लावर को यानि कि फुल गोभी को एसे छोटे-छोटे पीसिस में काट लिया है, तो इस इस टेज पे हम ये भी डाल देंगे, और इसे भी हम अथ्य से मिक्स करेंगे, हम अथ्य से मिक्स करके, और कभर कर ल तीन मीनित बाद हम धक्तन को हटाएंगे तो अब भ्यान से देखिए आलू और गोभी अपना चौप हमें लगा है अब हम इसे अच्छे से लीश कर लेंगे और इस इस देखे हम अपना मशाला मीश करेंगे इसके लिए हमें इसमें जादा कोई मसाला नहीं डालना है हम दोनी मसाले पेस्टे बनाएंगे तो अब भ्यान से देखिए इसमें आधी चमच हम हर्डी डाल रहे हैं हर्डी को फैलाते हुए डाल रहे हैं अब पीखा वाला मीश कोड़र है अब पीखा वाला यूज करें तो थोड़ा कम कर रहें और शाथ में हम नमद भी डालेंगे जिसे की आलू अपनी कर जाएगी तो हम स्वात की अनुशारिक में नमक चा लेए और इसे हम अच्छे से चला लेए इसे बहुत ही कम मसाले में बनने वाली सब्भी है और इसे बच्ची तो बहुत ही पसंद करते हैं आप यहां से देखिए इसका कलर इतना प्यारा आया है तो मसाला मीक्स कर दिये हैं अब हम इसे कवर करके 2-3 मिनट और पकने देंगे 2-3 मिनट बाद हम फिर सबजी को चेक करेंगे तो इसे हम अच्छे से मीक्स करेंगे और एक आलू को हम ऐसे पेस्ट करकी चेक करेंगे तो आलू अपनी पक चुकी है अभी तक तर जो भुजिया है हमने मेडियम फ्लेम पे पकाया है अब हम गैस के फ्लेम को सुल कर लेंगे और चलाते हुए इसे 2 मिनट तक भूदेंगे जिससे भुजिया अपनी चलाते हुए कुरकुरा कर लिया है अब ध्यान से देखिए आलू अपना कितना सुन्दर पक चुका है साथ में गोभी भी पक गया है अब हम गैस के फ्लेम को आफ कर लेंगे और फुजिया को किनारे कर लेंगे इससे क्या होगा इसका जो एक्स्ट्रा तेल है वो बीच में जमा हो जाएगा एक मीनट तक हमने सब्जी को साइट में कटके रखा था तो एक्स्ट्रा तेल जो है वो बीच में ही कट्था हो गया है हमें इस तेल को वेस्ट नहीं करना है इसमें हम कोई और सब्जी बना सकते है अब हम सब्जी को शर्विंग बाउल में निकालेंगे तो ऐसे हम किनारे से चमज के सहारे सब्जी को सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे थोड़ा थोड़ा करके आलो और गोभी के मज़ेदार श्वादिश्ट भुजिया बन कर तयार है अब हम इसे धनिया पता से कार्णिस कर लेंगे तो इस भुजिया को आप जरूर ट्राइ कीजिए इसे बच्चे तो बहुत पसंद करते हैं और जो लोग मशाला कम पसंद करता है उसके लिए तो ये बहुत ही बढ़िया नेश है तो इसे आप जरूर ट्राइ कीजिए अगर आज की मेरी ये रेश्पी आपको पसंद आए तो मेरे सेनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट करना मत भूलिए धन्यवाद